राजस्थान बीजेपी के दिग्गज नेता kirodi lal meena के इस्तीफे को लेकर अभी भी सस्पेंस बरकरार है। अब इस बीच शनिवार को मीणा सवाई माधोपुर दौरे के दौरान बजरिया में आयोजित महाराज मुरलीधर के रामकथा के कार्यक्रम में शामिल हुए। मीणा ने कथावाचक महाराज मुरलीधर का आशीर्वाद लिया और साथ ही kirodi lal meena राम भजन पर अपने कार्यकर्ताओं के साथ भक्ति में मग्न होकर थिरके भी। इसी दौरान मीणा रामकेश मीणा को लेकर बोले, मेरे बगल में गंगापुर सिटी है, जो जनता ने उस आदमी को फिर एमएलए बना दिया जिसने ये कहा था कि आदिवासी या मीणा हिंदू नहीं है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. कार्यक्रम में किरोड़ीलाल ने रामकथा में मौजूद जनता को संबोधित किया। इस दौरान मीणा गंगापुर सिटी से एमएलए रामकेश मीणा का नाम लिए बगैर बोले, आज के समय में जैसे राजनेता बदल गए वैसे जनता भी बदल गई। मेरे बगल में गंगापुर सिटी है, जहां जनता ने उस आदमी को फिर एमएलए बना दिया जिसने ये कहा था कि आदिवासी या मीणा हिंदू नहीं है, वो फिर चुनाव जीत कर चला गया। इसमें गलती किसकी है? अपनी। सुनिए मीणा ने क्या कुछ कहा।
और राजनेता भी मेरे भाइयों, जैसे राजनेता बदले न वैसे वैसे जनता भी बदल गई। मेरे बगल में गंगापुर है, गंगापुर उस, उस व्यक्ति को एमएलए फिर बना दिया जिन्होंने यह कहा था कि मीणा या आदिवासी हिंदू है नहीं, हिंदू नहीं है। कितना बड़ा हिंदू तबका होने के बाद भी फिर वो चुन के चला गया। गलती किसकी है? अपनी। जो ये कह रहा मैं हिंदू नहीं है, वो सनातन का अपमान कर रहा है, भगवान राम का कर रहा है, गणेश का कर रहा है, सीता का कर रहा है, फिर भी वो जीत के जा रहा है। इसलिए राजनीति में गिरावट आ रही है। मैं राजनीतिक भाषण नहीं दे रहा, मेरी चिंता है।
तो वहीं कथावाचक मुरलीधर ने किरोड़ी के सामने ही कहा कि आप जैसे कर्मठ जुझारू नेता राजस्थान को चाहिए, जो गलत होने पर अपनी ही सरकार के खिलाफ धरने पर बैठ जाए और मंत्री पद को ठोकर मार दे। लोग तो मंत्री बनने के लिए क्या क्या नहीं करते, लेकिन डॉक्टर kirodi lal meena जैसे नेता अपने आदर्शों और सिद्धांतों के लिए मंत्री जैसे पद को ठोकर मार देता है। जो व्यक्ति अपने आदेशों, सिद्धांतों, समाज और अपने कार्यकर्ताओं और समाज की व्यवस्था के लिए मंत्री पद को ठोकर मार देता है, वही असली राजनेता है। डॉक्टर किरोड़ीलाल जैसे नेता को समाज की सेवा करने के लिए कुर्सी की आवश्यकता नहीं है। आप समाज के लिए लड़ो और इसी तरह आगे बढ़ते रहो। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।